दोस्तों, काफ़ी लोगों का जो HDFC bank credit card है वो डिक्लाइन होके अप्रूव हो रहा है और अप्रूव होने का यही तरीका है, हमने अपने Document को भेज दिया चेन्नई हेड ब्रांच और मेरा Card अप्रूव हो गया। मेरे पास काफ़ी सारे मेल आए, मैंने काफ़ी सारे वीडियो बनाए। तो आप इस वीडियो में जानेंगे कि अगर आप HDFC bank card apply नहीं किए हैं तो कैसे अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास इनकम प्रूफ है या नहीं है उससे मतलब नहीं है, डिक्लाइन होता है तो कैसे आप अपने Document को चेन्नई हेड ब्रांच भेजेंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। इसके ऊपर काफ़ी सारे वीडियो बने हैं, कुछ अपडेट हैं जो हम इस वीडियो में सुधार करके आपको बताएंगे। तो सो प्लीज़ मेरा आपसे विनती है कि आप वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों, आपको चेन्नई हेड ब्रांच Document भेजने का जो एड्रेस है वो आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से कॉपी कर लेना और मैं स्क्रीन पे भी आपको दिखा रहा हूं, आप ये एड्रेस अच्छे से कॉपी कर लेना। ये मेरा पहला मेथड हो गया। इसके बाद आपका पैन Card, आधार Card ये आपका जरूरी है, इसको आपको जो है कलर प्रिंट करवा लेना। इसके बाद जो है आपके पास क्या है, बैंक का स्टेटमेंट पड़ा होगा, जरूर होगा। आपके पास आईटीआर भी होगा, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है। आपके पास सैलरी स्लिप है, है या नहीं है कोई बात नहीं है। आपके पास अगर बैंक का स्टेटमेंट है, उसमें पैसे क्रेडिट होते हैं, आप अगर अच्छा खासे अच्छे खासे ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपका क्या हो गया, पहला किस एड्रेस पे भेजना है, ये काम हो गया। दूसरा आपका पैन Card, आधार Card हो गया। तीसरा आपके पास इनकम प्रूफ में आईटीआर या तो सैलरी स्लिप या तो आप बैंक स्टेटमेंट या तो आईटीआर आपके पास है उसका कॉपी, या तो आपके पास किसी अदर बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो आप कुछ न भेज के बैंक स्टेटमेंट, चाहे किसी बैंक का हो, चाहे Hdfc हो चाहे एसबीआई हो, उसका स्टेटमेंट थ्री टू सिक्स मंथ का, कोई अदर बैंक Card है उसकी लिमिट अगर आपका तीस हज़ार है, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार है तो भी दिक्कत नहीं है। उसका आगे वाला जो Card का <clears throat> फ्रंट जो है फोटो होता है, आगे का जो फ्रंट होता है उसका एक फोटो क्लिक कर लेना, जेरोक्स करवा लेना। आपको ये चीज़ें लिफाफे में पैक कर लेना है अच्छे से। इसके बाद जो है आपने तो कर लिया, अब एक लेटर में आपको लिखना है, क्या लिखना है, डियर टीम, मेरा नाम ए है और मैं HDFC bank card apply किया था, मेरा Card डिक्लाइन हो गया और बैंक की तरफ से मुझे मेल आया था, या अगर मेल नहीं आया है तो भी दिक्कत नहीं है, आप वहाँ पे लिख सकते हैं कि मैं अपने सारे Document को फिर से भेज रहा हूँ। सो प्लीज़ मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, विनती है कि मेरे Document को फिर से वेरिफिकेशन किया जाए और मेरे केस को रीओपन किया जाए। मेरी, मेरा ये एप्लीकेशन नंबर, अपना एप्लीकेशन नंबर लिख देना। अगर आपका अकाउंट HDFC bank में है तो अकाउंट नंबर लिख देना। और इसके बाद जो है अपना मोबाइल नंबर और इसके बाद अपना जो है पैन कार्ड का नंबर, अपना डिटेल्स जो भी आपके पास है वो लिख देना है। हिंदी इंग्लिश जो भी आपको आता है, आपने सब कुछ लिख लिया। लिखने के बाद आपको एक लेटर जो आपने लिखा है उस पर सिग्नेचर कर लेना। और इसके बाद पैन कार्ड, आधार कार्ड, जो क्रेडिट कार्ड का जो आगे वाला पिक्चर आपने लिया था या बैंक स्टेटमेंट लिया था या आईटीआर लिया था, सब पे आपको सिग्नेचर कर लेना है। इसके बाद जो है आपके पास अगर दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो है तो वो भी डाल देना। इसमें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपका जो केस को रीओपन करते हैं तो कभी-कभी वो फ़ोटो अगर ख़राब हो, हो गया रहता है या उसमें जैसे कि आ, कोई दिक्कत परेशानी मान लो अगर उसमें कोई सिक्का उक्का अगर लगा दिया है या उस पर अगर सिग्नेचर कर दिया है तो आप दूसरा भेज देंगे तो भी अच्छी बात है। एडवांस में भेज दो, मैं इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं होता, आप भेज सकते हैं दो फोटो पासपोर्ट साइज का, कलरफुल रहे। तो अब ये सारी चीज़ें हो गए। अब आपको जहाँ पे कापी किताब जहाँ पे आ, मिलते हैं सारी चीज़ें, वहाँ पे जाना है, बोलना मुझे लिफाफा चाहिए, जो आपके झेरोक्स का जो आ, कितना बड़ा आपकी साइज है उसको देख लेना, उस बिहाफ पे एक लिफाफा लेना। लिफाफे को आपका लिफाफा जो है दस से <clears throat> पंद्रह रुपये बीस रुपये के समथिंग मिलेगा। आपको उसमें पैक कर देना है। पैक करने अच्छे से चिपका लेना है। चिपकाने के बाद आपको अपने लिफाफे के एक साइड में <clears throat> from लिखना है। फ्रॉम में आपका एड्रेस रहेगा, जो आपका आधार कार्ड है उसका एड्रेस आप फ्रॉम में आगे, जैसे कि आप ऐसे चिपका रहे हो तो आगे वाले साइड में आप फ्रॉम लिख देना। टू में जो एड्रेस मैं आपको दिया हूं वो एड्रेस कॉपी कर लेना, आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, वो एड्रेस टू में लिखना अच्छे से। और अपने जो अपना एड्रेस लिख रहे हो फ्रॉम में अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी जरूर लिखना। इसके बाद आपको जाना है स्पीड पोस्ट, वहां पे बोलना है कि मुझे स्पीड पोस्ट करना है। इसके बाद वो आपको एक जो है ट्रैकिंग नंबर देंगे, आपका स्पीड पोस्ट कर देंगे। पचास साठ सत्तर रुपये लगेंगे। आपका एक दिवस से लेके तीस दिवस तक आपको वेट करना है। और <clears throat> उनके तरफ से रिप्लाई आने में टाइमिंग लगता है। अगर आपका डिक्लाइन हुआ है तो इन प्रोसेस शो करेगा और आपको रिस्पॉन्स जल्दी मिलेगा। इसके लिए कोई मैसेज ईमेल आता भी है नहीं भी आता है और आपको वेट करना पड़ेगा। अब ये तो हो गया पहला प्रोसेस। अगर डिक्लाइन आपने एक बार इसके पहले भेज दिया है, डिक्लाइन हो गया है, दो मंथ तीन मंथ हो गया है और आप फिर से ये तरीका अपना के अपना Document भेजो, अगर आप ये तरीका अपना के दोबारा Document भेजते हो तो हो सकता है कि आपका सिविल इसके पहले थोड़ा सा कुछ उसमें गड़बड़ी था, सुधार हो गया होगा, दोबारा आपका एप्लीकेशन जाएगा, आपका अप्रूव हो जाएगा। आपका एप्लीकेशन जैसे कि आपने चार पाँच छः महीने अप्लाई पहले, पहले किया था, आपको एप्लीकेशन नंबर याद है तो आप अब भी Document भेज सकते हो, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, केस आपका रीओपन होगा सेम एप्लीकेशन पे। यकीन मानिए ये बहुत अच्छा प्रोसेस है। इस तरीके से एकदम रियलिटी प्रोसेस बता रहा हूँ। आपका Card जरूर अप्रूव होगा अगर सब कुछ सही रहा। लिमिट हाई अगर नहीं मिला तो लो ही मिलेगा, बट अप्रूव होता है। ये काम जरूर करना। 99% उम्मीद है कि Card आपका अप्रूव हो सकता है। तो इस वीडियो को आप जरूर लाइक करना, मैंने आपको सारा तरीका एकदम बताया अच्छे से। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।